हाय गाइस, मेरा नाम है diptanu, आप सभी देख रहे हो आप ही के चैनल diptanushil को। दोस्तों अभी फेसबुक के तरफ से एक नया पॉपअप आ रहा है, आप इसको फेसबुक का अपडेट भी कह सकते हो। यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है classic Facebook is going away soon, मतलब आप लोग अभी फेसबुक का जो भी वर्जन को यूज़ कर रहे हो, इंटरफेस को यूज़ कर रहे हो, वो आने वाले समय पे नहीं रहेगा। और उसका डेडलाइन जो है वो भी बोल दिया गया है फेसबुक के तरफ से। यहाँ पे देख सकते हो classic Facebook unavailable in September, मतलब September होते होते ये जो क्लासिक वर्जन हम लोग यूज़ करते हैं फेसबुक का, वो पूरा तरीके से डिसेबल हो जाएगा, वो नहीं रहेगा। और बोला जा रहा है कि we hope you will let us know we can continue to make Facebook better for everyone. मतलब यहाँ पे ये भी बोला जा रहा है कि आप लोगों का सजेशन फेसबुक को चाहिए ताकि फेसबुक अपने प्रोडक्ट को और बेहतर कर पाए। यहाँ पे दोस्तों नया जो अभी वर्जन आ गया है, ऑलरेडी टेस्टिंग में चल रहा है और किसी किसी को मिल भी चुका है, तो वो वर्जन पहले के वर्जन से ज़्यादा वाइडर होगा न्यूज़ फीड और मोर इम्प्रेसिव होगा, ये फेसबुक का कहना है। Catch up quickly with faster loading time, उसका जो फास्ट लोडिंग होगा आपके डिवाइस पे, तो फेसबुक को बहुत ज़्यादा जल्दी जल्दी आप यूज़ कर पाओगे। स्लोनेस और लैगिंग जो है वो नया वर्जन पे नहीं रहेगा। और उसी के साथ turn on dark mode to give your eye a break, मतलब आप लोग फेसबुक को ब्लैक कलर पे भी यूज़ कर सकते हो, ब्लैक थीम के साथ भी यूज़ कर सकते हो। तो मुझे ये अभी अभी आया है, यहाँ पे देख सकते हो पॉपअप हो रहा है, तो मैं अभी नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ और देखता, देखता हूँ कि ये कैसा है। यहाँ पे आप देख सकते हो चूज ए लुक, आप दो तरीके का लुक रहेगा, एक लाइट, लाइट मतलब कि व्हाइट कलर पे जो इंटरफेस आता है वैसा आएगा, और एक रहेगा डार्क जो कि ब्लैक कलर पे रहेगा। व्हाइट लाइट वाला जो है वो आई पे ज़्यादा स्ट्रेस देता है, ब्लैक वाला जो है वो आई पे ज़्यादा स्ट्रेस नहीं देगा। तो अगर आप हेवी यूज़र हो फेसबुक का तो मेरा सजेशन रहेगा आप डार्क वाला थीम ही यूज़ करना, तो मैं तो डार्क ही यूज़ कर रहा हूँ। उसके बाद आपको सिंपली से गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे आप देख सकते हो आपका फेसबुक का पूरा इंटरफेस जो है वो नया, आ, मतलब नया जो फॉर्मेट है उस पर चेंज हो चुका है और पूरा ब्लैक है। और बोला ये जा रहा है कि ये जो नया थीम है या नया इंटरफेस है उस पर आपको जो ये जो न्यूज़ फीड है वो पहले से ज़्यादा वाइडर है और इम्प्रेसिव है, आप लोग यूज़ करो। और इस ये जो इंटरफेस है ये लोड जल्दी जल्दी होगा, फेसबुक लोड जल्दी जल्दी होगा, जिससे आप लोगों को काम करने में आसानी होगा। फिलहाल तो आप लोग शायद यहाँ पे क्लिक करके डार्क मोड को बंद भी कर सकते हो। यहाँ पे क्लिक करूंगा तो डार्क मोड जो है वो बंद हो जाएगा और देख सकते हो लाइट मोड में आ गया। आप लोग चाहो तो कस्टमाइज कर सकते हो। और उसी के साथ स्विच टू क्लासिक फेसबुक भी ऑप्शन है, इस पे क्लिक करूंगा तो फेसबुक का जो पहला वर्जन है उस पे चला जाएगा। मगर यहाँ पे भी लिखा हुआ है, देख सकते हो, the classic Facebook will no longer be available starting September, मतलब अगले महीने से क्लासिक नहीं रहेगा। जो पहले का वर्जन था, जो यहाँ पे क्लिक करने से शायद मैं जा सकता हूँ अभी के लिए, मगर ये September से ये जो अभी वर्जन है, जो हम ओल्डर वर्जन फेसबुक का यूज़ करते हुए आ रहे थे इतने दिनों तक, ये September से दोस्तों और अवेलेबल नहीं रहेगा। ऐसे आप लोग फेसबुक को देख नहीं पाओगे। तो बेहतर होगा नया जो वर्जन है, नया जो वर्जन आने वाला है, जो अभी टेस्टिंग में है, उसको आप लोग जाके सिलेक्ट करके यूज़ कर लो। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पे मुझे इतना ही छोटा सा एक अपडेट आप लोगों तक पहुंचाना था। आशा करता हूँ ये अपडेट भी आप लोगों को काफ़ी हद तक पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर देना। कोई भी दोस्त मेरे चैनल पर नया आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को दबा लेना, ताकि ऐसी वीडियो आने वाले टाइम पे सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, तब तक आप लोग खुश रहो, आबाद रहो और मम्मी पापा का नाम करो दोस्तों। बाय।